हेलो फ्रेंड्स आप सभी का स्वागता है सरीता सहरवार चैनल में आज हम लोग कुछ हेर पैक के रिलेटेट बात करना चाहते हैं तो अभी समर का शुरुआर पो चुका है तो मैं कुछ आपको समर के घर के टिप से बारे मैं बत्ताना चाहुँगी कि यहल षे स्वाइन निक यह मैंने मैंने निकालार इसा दो येलो वीर के डंडियों मैंने ली थी इसके अंदर से उस निकाला कृण करके लिया है मिक्सी में से और हमलो उसको आइड करेंगे अभी कर्मी के दिन शुरू हो रहे हैं तो बालों का ख्याल रिखना बहुत जरूरी हो जाता है इसके लिए हम लोगे आज फिर मास्क बढ़ा रहे हैं उसमें मैंने अगाला है दूआ पंडे मैंने ली है केस्टरोई जो मैं हमेशा अपने बालों को बालों में यूज करती हूं एक चमच एक टिस्पुमाला चमच से लिए हमेने अभी हम लोग इसको अच्छे से मिक्स करेंगे समर का सीजन है बालों में रूसी हो जाती है बहुत ज्यादा पसीना आजाता है उसके वज़े से बहुत ज्यादा टैंड़ा फेट का होता है अब हमें इसको चाहिए और बार बार करते रहेंगे तो बालों की प्रोथ पी बहुत अच्छे से वह फास्ट होता है अब ही हम इसको अच्छे से देखें हमने मिक्स कर लिया है दो अटे अलुएडा का जूफ्स और कैस्टरोल तो हम लोग अब ही इसको हेर पर लगाएंगे और एक घंटे के लिए रखना है अब ही मेरे बाली प्ले लंबे है इसके लिए मैंने यापी दो अटों का लेपैट बनाया है अब लोग इना है अब अभी एक आप्राइंग और कैस्टरॉल एरडे का थे इसे बोलते हैं और गों मेरे लिया है कि आपलों में शाहिन आजाता है और ग्रोथों में है अलो मिया और कैस्टर वायल कम बहुत जादा महत्र होता है पालों के लिए और ये मैं फुदी उसकरती हूँ इसके ये मैं आपने विवर्स और मेरे फ्रेंद्स फैमिली को भी मैं टिप्स देना चाहूंगी कि आप लोग आपके बाल पतले हैं ग्रोथ अच्छे से नहीं हो रहा है तो आप इस एलमास को महीने पे एक दो बार ये उसकर सकते हैं अंडे से बालों में शाहिन आजाता है कंडिशनर होता है नैच को कंडिशनर का काम करता है अंड़ में लेडिज लोग पूरा मास कवर करते हैं चहरे पे पूरा कवर करते हैं इंडाय हो जाता है दूप में जाएंगे तो जाता है और उससे इची होना शुकू हो जाता है और पालों में हुझ हो जाती है तो ये पेको रुषी को कम करेगा और आपके बालों को नरिश करेगा और पाल लंबे कोने में बहुत मदद करेगा इसकाल को अच्छा से मसाज़ कीजिए मैं कोई ब्रश वगेना नहीं उसकरे यह अपने गात सही मैं अपले करे रही हो अच्छे से बालों के चड़ों को लगाईएगा और मापी अच्छे से मसाज़ कीजिए जितना बच्छा है उसको अबलों यहां पे अपलाईएगा स्टीच स्प्लित थीख कात्व्यूं सब्स्क्राइगा अर्ट को आप अधान कीजिए वाण कीजिए प्यूल स्टीशा मेरन कीजिए जाएगा, ना, इससे हख के दिया और घारू के लिए आच्छा लेता है, जूस पीछे का सिक से, इन भू शर्बत है, वो कम का शर्बत है, कहीरी का पना भी पी सकते है, विटैमिन C वहाँ ज्यादा रहता है, उसमें, आउले का जूस है, देख सकती है, कि अच्छे से मसाज कर करेंगे, इससे हमने बालों के लिए इसा ही रख देंगे, और फिर उसके बाद, गुंगुने पानी से, या आप लोग ठंडा पानी उसके आते हो, उससे हम लोग नॉर्मल शांपू के साथ, इसको फिर वाश करतेंगे, अजर मेरा आपको ये वीडियो पसंद आया, और ये हेल टिप आपको अच्छा लगा, तो कमेंट कीजिए गा, और हमारे चानल को सब्सक्राइब कीजिए, इसको जुड़ा बना के ऐसे ही, एक आदा एक घंटे के लिए रग देंगे, अच्छा थोड़ा सा बच्चा है, इसको भी अच्छा सा, ये देके ये हो गया हुगा, ये देके ये हो गया हुगा, अच्छा थंडा मैसुस हो गया है, इससे, कैस्टर ओई है, और आप इसमें चाहिए तो बदामते या फिर ओली ओई भी मिक्स कर सकते हैं, क्योंको हुगा है जड़ मैं अच्छा सकते हैं, देके को क्य crater ॵाले का कहा है, ढु बब Wannaश्यू है, 근데 इस अच्छा विस अच्यू है, अच्छा सेको का बाराए ह। Ee झाल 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 झाल